दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे ठोसों का प्रमुख गुण यानी कि मेन क्वालिटीज ऑफ solid. पहला है ठोसों का आकार और आयतन निश्चित होता है। दोस्तों, जो ठोस होता है उसका आकार और आयतन दोनों निश्चित होता है। दूसरा है ठोसों का अंतराआणविक आकर्षण बल द्रव और गैस की अपेक्षा प्रबल होता है। दोस्तों, जो ठोस होता है उसका अंतराआणविक आकर्षण बल, दोस्तों ठोस के अणुओं के बीच लगने वाले बल को अंतराआणविक आकर्षण बल कहते हैं, जो द्रव और गैस की अपेक्षा प्रबल होता है। तीसरा है ठोस असंपीड्य होते हैं। दोस्तों, जो ठोस होता है वह असंपीड्य होता है। चौथा है ठोस का विसरण द्रव और गैस के अपेक्षा नगण्य होता है। दोस्तों, जो ठोस होता है उसका विसरण यानी कि फैलाव द्रव और गैस की अपेक्षा नगण्य होता है। दोस्तों, इसका मतलब यह है कि अगर हम द्रव को बॉटल से निकाल कर कहीं पर गिरा दे तो वह धीरे धीरे उसके आसपास फैल जाएगी, और जो गैस होता है और इसका विसरण अगर हम सेंट को एक कमरे में छिड़के तो वह धीरे धीरे पूरे कमरे में फैल जाएगी। लेकिन जो ठोस होता है अगर उसे हम एक स्थान पर रखेंगे तो केवल उतना ही जगह छेकेगा जहां पर वह रखा गया है, यानी कि ठोस का विसरण द्रव और गैस की अपेक्षा नगण्य होता है। पांचवा है पदार्थों का ठोस अवस्था में घनत्व द्रव और गैस अवस्था में घनत्व से काफ़ी कम होता है। दोस्तों, जो ठोस होता है उसका घनत्व द्रव और गैस के घनत्व से काफ़ी कम होता है। दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आपको वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।